बिहार बीमारू राज्य नहीं, बल्कि बिहार अब स्मार्ट हो गया है। ये साबित कर दिया है नीतीश कुमार ने। बीते दिन अमित शाह बिहार आए हुए थे। उनकी अध्यक्षता में आयोजित पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में बिहार सहित पूर्वी राज्य के मुख्यमंत्री शामिल हुए। उस बैठक के दौरान नीतीश कुमार ने बिहार की एक ऐसी छवि अमित शाह के सामने पेश किया, जिससे अमित शाह तो उसके एकदम से फैन हो गए। जी हाँ, बिहार को बीमारू राज्य आरसीपी सिंह ने बताया था, लेकिन बिहार को स्मार्ट राज्य बनाने में नीतीश कुमार ने कोई कसर नहीं छोड़ी है और उसकी अब तारीफ भी हो रही है। कैसे किया ये सब कुछ ये आपको हम बताते हैं आगे खबर में। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बिहार की जब भी देश में चर्चा होती है तो उसे एक गरीब पिछड़ा राज्य माना जाता है, पढ़ाई के क्षेत्र में हो या फिर नौकरी के क्षेत्र में। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। नीतीश कुमार अब बिहार को बदलने लगे हैं। सीएम नीतीश कुमार ने बिहार में कुछ ऐसा कर दिया है जो आज तक अभी तक किसी भी राज्य में नहीं हुआ। भले नीतीश कुमार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने में लगे हुए हैं, लेकिन बिहार में इन्होंने कुछ ऐसा किया है जिसकी चर्चा जरूर होनी चाहिए और उसकी चर्चा हुई तो अमित शाह एकदम से खुश भी हो गए। उनके साथ साथ बाकी राज्यों के मुख्यमंत्री ने भी अब सोच लिया है कि वो इस योजना को अपने यहाँ भी लागू करेंगे। तो देखिए, बात यह है कि हाल ही में आरसीपी सिंह ने बिहार को बीमारू राज्य बता दिया था, लेकिन जैसे मामले अब सामने आए हैं उसको देखकर कोई भी इसे बीमारू नहीं बल्कि स्मार्ट राज्य कहने से बिल्कुल भी नहीं कतराएगा। वो इसलिए क्योंकि बिहार में सरकार ने Smart Prepaid Meter लगवाया है और अब अमित शाह की अध्यक्षता में हुई पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में जब ये सब कुछ दिखाया गया तो वो खुश हो गए। इस बैठक के दौरान Smart Prepaid Meter जिस तरीके से बिहार में लगाया गया है उसकी जो सफलता की वो कहानी है अमित शाह के सामने नीतीश कुमार ने पेश की और उसके बाद ये मालूम चला कि देश भर में बिहार इकलौता राज्य बन गया है जो अपने यहाँ के उपभोक्ताओं को Smart Prepaid Meter की सुविधा दे रहा है। आपको बता दें कि प्रेजेंटेशन के द्वारा स्मार्ट मीटर की कहानी सुनाई गई। पीपीटी के माध्यम से बताया गया कि राज्य में अभी करीब एक करोड़ नब्बे लाख बिजली उपभोक्ता मौजूद हैं, जिसमें से एक करोड़ बारह लाख उपभोक्ताओं को स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर का फायदा दिया जा रहा है। सरकार यहां पर स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगवा रही है। लाखों उपभोक्ताओं को ये फायदा दिया जा चुका है। बाकी के जो उपभोक्ता बचे हैं उनके घर में भी स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने का कार्य जारी है। एक वक्त था जब बिहार में बिजली की समस्या रहती थी, लोग बिजली के लिए तरस जाते थे और अब सरकार ने ऐसा दिल ला दिया है कि घर घर में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लग गया है। और उस प्रेजेंटेशन को दिखाने के बाद बिहार को काफी ज्यादा सराहना भी मिली है। बिहार की खूब तारीफ हो रही है, बिहार सरकार की वाही वाही हो रही है।
अमित शाह खुश हो गए और बाकी राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी सोच लिया कि वो अपने राज्य में भी Smart Prepaid Meter लगवाएंगे, जिसका फायदा उनके राज्य के लोगों को भी होगा। और उसके बाद अब नीतीश कुमार की खूब तारीफ की जा रही है। नीतीश कुमार ने बिजली उपभोक्ताओं को जो ये फायदा दिया है, इससे बिहार का नाम रोशन हो रहा है और यही कारण है कि लोग अब बिहार को स्मार्ट बिहार कहने लगे हैं। बाकी अब उसको लेकर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।